अम्रोहा में ये वही घर है जहाँ पर मोहमत शामी अपना समय बिताते हैं जब वो नैशनल ज्यूटी पर नहीं होते हैं ये वही घर है जहाँ पर उन्होंने अपने संघर्ष के दिन काटे हैं ये वही घर है जहाँ वो अपने परिवार के साथ काफी समय बिताते हैं उनके भाई साब हसीद भाई तो यहां मेरे साथ बैठे है स्टेज पर उनकी माता जी भी यहां ओडियंस में हैं भावी भी सामने बैठे हैं परिवार के बच्चे भी इदर हमारे साथ आज इस खास शो में मौजूद है लेकिन मैंने संखर्ष के उस दौर की बात की जिसके य आज इस मुकाम पर पहुँचे है मौमद शमी यह बहुत इंस्पारिंग एक स्टोरी आप भी देखिए रिपोर्ट हर्दिक पंडिया को चोट लगी तो बालिंग में विकल्फ के तोर पर मौमद शमी को मौका मिला और इसके बाद तो शमी ने गजब कर दिया मैदान पर बिताए हर लम्हे को गवरफ शाली के इर्तिवान से सजा दिया शमी को अब आपने टेंड किया है कोई ऐसा किस्सा या वाख्या जिस्से बता सकें कि उसके की साथ कूर रिक है करिक्ट के और जो इंटियंग करे क्टीम है उसको विश्क रिकॉर्ड बनाने के लिए विश्क अप दिलाने के लिए कोई जुनुन वाले वाख्या बताई वाकिया याद नहीं लेकिन 96 में जब इंडिनी टीम हार गई थी हमारी तो चोटा ही था जादा इतना बड़ा वो नहीं था लेकिन वो उसका ये हमेशा रहता था मैच वैस में क्या हुए तो बहुत मुश्किल है वर्ड कप जीतना और यह है तो यह बात ही चलती रहती है आप बेंतहे जुनून दाखेर मेरे मैं शायद ऐसा कोई प्लेयर मेरा ऐसा नहीं रहुआ जितना यह जुनून ही रहा है यही जुनून मुहम्मद शमी के गिंदवाजी में दिख रहा है मुहमद शमी की रिकार्ट और परफॉर्मेंस के चर्चे अमरोहा के गली चौक चौराँ पर हो रहे हैं मुहम्मद शमी का तालुक यही के खेद खलिहार और मैदान से है अब हम रोहा इंतजार कर रहा है कि मुहम्मद शमी भारत को विश्व चैंपियन बना कर जल्द लोटे वैसे निजुलेंड के खिलाब शमी के जादूई प्रदर्शन का असर ऐसा है कि जिस पाकिस्तान से शमी के खिलाब तंज भरी आवासे आती थी आज वही पाकिस्तान शमी के शान के कसीदे पढ़ रहा है अब गेंदबाजी में मुहम्मद शमी टीम इंडिया के सबसे बड़ी ताकत बंद कर उभरे हैं शमी की रफ़तार से भारत को बड़ी उम्मीदे हैं सबसे जादा भरूसा है लेकिन जिस पर शमी को सबसे जादा भरूसा था कुछ वक्त पहले उसी ने स्पीट केसे स्टार की जिन्दगी में जलजला ला दिया 2018 में जो उनका हसीन जहां के साथ में विवाद हुआ था एक बड़ा हास्सा था मौहमद सिमी के लिए परिवार के लिए कैसे उगरे और अब जो परफॉर्मेंस हैं उनकी बहुत ज्यादा अच्छी हो गई है तो पूरा जो परिकरम था किस तरह से आप लोगों हैंडिल लिए कैसे होसला दिया उनको देगी वो एक पुरा बुरा टाइम था हम लोगों के लिए लेकिन शामी खुद अंदर से इतने स्टॉंग है कि इस चीज़ का ज़्यादे मतलब असल नहीं देखने को मिला और का उमीद है आपको वर्ल्ड कप को लेकर के वर्ल्ड कप इंडिया जीते हैं कि मुसीबत के तूफान में भी शमी नाम का दिया जलता रहा अब इस रोशनी से टीम इंडिया का बॉलिंग अटेक जगमगा रहा है देश कह रहा है ये विश्व का घर आ रहा है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और यह है इनकी बहु पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब यह करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फ ABP News आपको रखे आगे